हेलो नमस्ते friends, SG exam YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, NEET का एग्ज़ाम 12 सितंबर 2021 को होने वाला है। उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि आप एग्जामिनेशन सेंटर पे किस तरह से जाएंगे, कौन-कौन सी चीज़ों की आपको आवश्यकता होगी ताकि एग्जामिनेशन सेंटर पे आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं करनी पड़े। ठीक है, कोई परेशानी का सामना आपको ना करना पड़े, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट है आपका DRESS CODE, कौन सी चीज़ें आपको वहाँ लेके जानी है और आपका DRESS CODE क्या है, इसके बारे में मैं आपको एक बार अच्छे से बता देता हूँ। देखिए, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है आपके पास, आप कोई भी ऐसी चीज़ नहीं ले जा सकते एग्जामिनेशन सेंटर पे। जैसे फॉर एग्जांपल, आप पेंसिल, पेन, कागज़ के टुकड़े, प्लास्टिक पाउच, कैलकुलेटर, कुछ भी आप कैलकुलेटर, बैग, टेबल या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक पेन, स्कैनर कुछ भी नहीं ले जा सकते। मोबाइल फ़ोन, ईयरफोन कुछ नहीं ले जा सकते। इसके अलावा बेल्ट, टोपी, अन्य सामान नहीं ले जा सकते। आप घड़ी, कंगन, कैमरा कुछ नहीं ले जा सकते। आभूषण, कोई भी मेटल आप नहीं ले जा सकते। आप कोई भी खाने पीने की चीज़ नहीं ले जा सकते। वाटर बोतल भी नहीं ले जा सकते। अंदर वाटर बोतल आपको मिल जाएगी। ब्लूटूथ डिवाइस वगैरह आप कुछ नहीं ले ले जा सकते। घड़ी भी नहीं ले जा सकते हैं। ठीक है, परीक्षा केंद्र पर इन सब चीज़ों की आपको अनुमति नहीं है। इसके अलावा यदि कोई आस्था से जुड़ी हुई कोई चीज़ है तो उस चीज़ के लिए आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे कम से कम दो घंटे पहले पहुंचना होगा और उन दो घंटे में आपको अपनी संपूर्ण जांच करवानी होगी। अगर फिर भी अगर उसमें रिपोर्टिंग के टाइम पे अगर ये ये मापा जाता है ये और ये पाया जाता है कि आस्था की वस्तुओं में भी आपके पास कुछ संदिग्ध कंडीशन होती है, तो आपको फिर वहाँ एग्जामिनेशन सेंटर पे बैठने की अनुमति नहीं होगी। अदरवाइज़ आपको जो भी चीज़ आप लेके जा रहे हो वो बाहर आपको रखनी होगी। ठीक है, इसके अलावा अब बात कर लेते हैं आपके DRESS CODE की। तो DRESS CODE की देखिए बात करें यहाँ पर, तो आपको लंबी आस्तीन की हल्के शर्ट के जो कपड़े हैं वो आपको पहनने की अनुमति नहीं होगी। यानी आपको हाफ बाजू का शर्ट या हाफ बाजू की टी शर्ट ही आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे पहन के जाना होगा। कुर्ता भी जो पहनेंगे आप हाफ बाजू का ही पहनेंगे। अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र पर यदि सांस्कृतिक या कोई प्रथागत पोशाक अगर आपको पहन के जानी है तो आपको रिपोर्टिंग से एक घंटे पहले आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे आपको पहुंचना होगा। साढ़े यानी साढ़े बारह बजे, बारह बज के तीस मिनट पे आपको रिपोर्ट करनी होगी, ताकि परीक्षा की पवित्रता को बनाए रखते हुए अभ्यर्थियों को बिना किसी असुविधा के उनकी जांच कर ली जाए। इसके अलावा आपके लिए जूते अलाउ नहीं होंगे, आपको चप्पल या कम हील की आपको सैंडल ही आपको पहनकर जानी होगी। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी एग्जामिनेशन सेंटर पे। मतलब आपको कुल मिला के कुछ भी ले जाने के अंदर अनुमति नहीं होगी।
आप अपनी चप्पल या सैंडल पहन के जा सकते हैं। उसके अलावा आप केवल ड्रेस पहन के जाएंगे, ADMIT CARD लेकर जाएंगे, उसके साथ अपनी एक फ़ोटो लेकर जाएंगे। फ़ोटो छोटी और बड़ी दोनों फ़ोटो आपको लेकर जानी होगी। साथ में आप अपना एक वोटर, आप अपना एक आईडी प्रूफ लेकर जाएंगे, for example Aadhaar card, voter ID, PAN card, driving licence, ऐसा आईडी प्रूफ जो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा वैलिड किया गया हो और उसमें आपकी फ़ोटो, आपका नाम और आपकी डेट ऑफ बर्थ तीनों प्रेजेंट हो, ऐसी ही आपके लिए आईडी प्रूफ अलाउ होगा। तो आपके पास अगर ये DRESS CODE प्रेजेंट नहीं है तो जो भी DRESS CODE आपको लेना हो वो आप ले सकते हैं। जय हिंद।